आज अपन Rectilinear motion के बारे में अध्ययन करेंगे। किसी पिंड द्वारा सरल रेखा में की गई गति को सरल रेखीय गति Rectilinear motion कहते हैं। Rectilinear motion में जो डिफरेंट एलिमेंट्स अपन काम में लेते हैं, उसमें पिंड की सबसे पहले विरामावस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। विरामावस्था वस्तु की वह अवस्था होती है जिसमें वह किसी दूसरी वस्तु के सापेक्ष समय के साथ अपनी स्थिति नहीं बदलती है, तो वह वस्तु की स्थिर अवस्था या विराम अवस्था कहलाती है। नेक्स्ट है डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन। किसी विशेष दिशा में वस्तु की स्थिति में परिवर्तन वस्तु का विस्थापन कहलाती है। यह एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है, जिसकी एक निश्चित दिशा होती है। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि एक वस्तु बिंदु ए से बी, फिर बी से सी और फिर सी से डी तक जाती है। तो इस पूरी गति में जो डॉटेड लाइन से ए से डी तक जो डॉटेड लाइन से शो किया गया है वह वस्तु का विस्थापन कहलाता है। नेक्स्ट है दूरी, डिस्टेंस। किसी वस्तु की प्रारंभिक तथा अंतिम स्थितियों के बीच का कुल चला हुआ मार्ग दूरी कहलाता है। जैसा कि डायग्राम में अपन ने देखा कि वस्तु पहले बिंदु ए से बी तक मूव करती है, फिर बिंदु बी से सी तक मूव करती है और फिर बिंदु सी से डी तक मूव करती है। तो विस्थापन और दूरी में बेसिकली यही डिफरेंस होता है कि विस्थापन एक सदिश राशि होती है, तो टोटल जो विस्थापन उस वस्तु का हुआ वो प्रारंभिक अवस्था से अंतिम अवस्था तक, जो कि डॉटेड लाइन एडी से शो किया गया है, और दूरी जो होती है वो वस्तु की प्रारंभिक तथा अंतिम स्थितियों के बीच में टोटल वह कितनी दूरी तय करता है वह डिस्टेंस कहलाता है। यह एक अदिश राशि है। तो इस डायग्राम में जो डिस्टेंस होगी वो ए से बी तक की दूरी प्लस बी से सी तक की दूरी प्लस सी से डी तक की दूरी, इन तीनों दूरियों का योग जो होगा वो वस्तु की कुल चलित दूरी कहलाएगी। इसके बाद है चाल।
स्पीड, किसी वस्तु की समय के सापेक्ष स्थिति में परिवर्तन की दर को चाल कहते हैं। यह एक अदिश राशि है। अदिश और सदिश राशियों के बारे में हम लोगों को पता होना चाहिए कि अदिश राशि का केवल परिणाम होता है, उसकी कोई दिशा नहीं होती है, और सदिश राशि जिसकी दिशा भी होती है और परिणाम भी होता है। तो चाल को डिफाइन किया गया है कि किसी वस्तु की समय के सापेक्ष स्थिति में परिवर्तन की दर चाल कहलाती है। माना वस्तु टी समय में डी दूरी तय करती है, तो जो चाल होगी वो होगी दूरी बटे समय, जिसमें दूरी अपन ने डी ली है और समय अपन ने टी लिया है, डी अपॉन टी, और इसका मात्रक होगा मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट है अपना वेलोसिटी। किसी वस्तु की समय के साथ विस्थापन में परिवर्तन की दर वेग कहलाती है। यह एक सदिश राशि है। तो चाल और वेग में बेसिकली डिफरेंस हुआ कि वो अदिश राशि है और ये अपनी सदिश राशि है। तो वेग इज इक्वल टू विस्थापन बटे समय, D x upon D T, इसका मात्रक भी वही मीटर प्रति सेकंड होता है। नेक्स्ट है अपना त्वरण, एक्सीलरेशन। किसी वस्तु के वेग में समय के सापेक्ष परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है। त्वरण भी एक सदिश राशि है, इसे ए से निरूपित करते हैं। तो वेग में परिवर्तन की दर dv upon D T और इसका मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। जैसे कि किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग v1 है t1 समय पर, और वही वेग कुछ समय बाद t2 समय पर v2 हो जाता है, तो जो एक्सीलरेशन होगा वो अपना होगा v2 minus we one बटे t2 minus T one. वेग में कमी की दर मंदन कहलाती है। यह एक ऋणात्मक त्वरण है। तो धनात्मक त्वरण एक्सीलरेशन होता है और ऋणात्मक त्वरण जो होता है वो मंदन होता है, रिटार्डेशन होता है।